मंशा से बिल लाया गया है उससे तो नहीं लगता कि सरकार उसकी नीयत इसमें सही दिख रही है। किसान उल्टा नाराज है, सड़क पे है, अपना गुस्सा जाहिर कर रहा है, वो सरकार से समर्थित के समर्थन में बिल्कुल नहीं, सरकार की बात मानने को तैयार नहीं है। वो अड़तिया जिसको चोर लुटेरा बोला गया कि वो लूट व्यवस्था का पार्ट है, वो बहुत खुश है। क्या एपीएमसी संशोधन के बाद क्या मंडी बचेगी या नहीं बचेगी? जब मंडियां ही नहीं बचेंगी तो डेटा कहां से आएगा? जो अधिनियम आप लाए हैं उन अधिनियम में एक लाइन ऐड कर दीजिए कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस से नीचे खरीदारी करने पे खरीदार के ऊपर जुर्माना हो सकता है, उसके अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है। आप ये अश्योर कर दीजिए, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि किसान अच्छी तरह से जानता है कि ये अश्योरेंस सरकार नहीं देगी।
आज हम बात करेंगे भारत के अन्नदाता की। अन्नदाता सड़कों पर है और सत्ता लगातार ये कह रही है कि ये जो बिल सत्ताधारी पार्टी लेके आई है वो उनके हक में है, लेकिन अगर हम डाटा पर नजर डालते हैं तो उस डाटा पर नजर डालने पर जो खुश है वो बाजारवाद के तमाम लोग हैं, लेकिन जो दुखी है वो सड़कों पर है। लेकिन सड़कों पर उतरने के बाद भी सत्ताधारी पार्टियों को किसान की चिंता दिखाई नहीं देती। आज हमारे साथ मौजूद हैं विजय प्रताप सिंह आदित्य, जो कि एक गांव के सीईओ और फाउंडर हैं। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि ये जो समस्या है जिसे व्यापक रूप में देखा जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद किसान परेशान है और जो बाजारवाद, जो मंडी की अगर हम बात करते हैं तो जो खरीदने वाला है वो खुश है, ये क्या समस्या है सर?
ये आपने खुशबू बहुत अच्छा सवाल किया। तो सरकार ने बोला है और सरकार के कई मिनिस्टर्स और प्रधानमंत्री खुद ये बात बोल चुके हैं कि ये बिल किसानों को आजाद मंडी व्यवस्था से, लूट की मंडी व्यवस्था से आजाद करने के लिए बनाया गया है। कई मंत्रियों ने बार बार ये बात बोली है कि जितने व्यापारी हैं, अड़तियां हैं, जो कि मंडियों पे कब्जा करके बैठे हैं और किसान के हक का पैसा मार रहे हैं, उन चोर लुटेरों से बचाने के लिए जो भारत सरकार ने ये कानून लाया है ताकि किसान उनके चुंगल से आजाद हो सके। पर मजेदार बात यह है कि किसान उल्टा नाराज है, सड़क पे है, अपना गुस्सा जाहिर कर रहा है, वो सरकार से समर्थित के समर्थन में बिल्कुल नहीं, सरकार की बात मानने को तैयार नहीं है। जबकि वो व्यापारी जिसको चोर लुटेरा बोला गया, वो अड़तिया जिसको चोर लुटेरा बोला गया कि वो लूट व्यवस्था का पार्ट है, वो बहुत खुश है। ये जब तक ये सवाल हम नहीं समझेंगे तब तक हम ये नहीं समझ पाएंगे कि ये बिल से किसको फायदा हो रहा है और किसको नुकसान हो रहा है।
इसमें मैं आपको 2-3 उदाहरण के साथ बताना चाहता हूं। मैंने एक गांव मंडी किसानों के साथ काम करता है, मंडियों में जो आड़तिया हैं, जो ट्रेडर हैं, उनके साथ काम करता है भारत के भिन्न राज्यों में। उनमें से हमने कई मंडियों में जहां मंडी व्यवस्था अच्छी चलती है, सुचारू चलती है, वहां हमने बात करी कि मंडी में आड़तियों से भी बात करी, मंडी निरीक्षकों से भी बात की जो मंडी चलाते हैं, और साथ में किसानों से भी बात करी। सबसे बात करने के बाद जो आंकड़े सामने आए हैं वो आंकड़े कुछ इस तरह से बयान करते हैं कि जबलपुर की जो एपीएमसी मंडी है वहां पहले व्यापार 25 लाख रुपए का टैक्स जो आवक होती है, जो मटेरियल किसान लेके आता है मंडी में, उसमें सिर्फ टैक्स ही जो कि तकरीबन 1.5 से 2% 1.7% एक्चुअली मध्य प्रदेश में है, वो टैक्स तकरीबन था, वो तकरीबन 25 लाख रुपए पर दिन का टैक्स आता, कलेक्शन होता था। इतना बड़ा व्यापार होता था जबलपुर मंडी में। आज की तारीख में वो टैक्स 25 लाख एक महीने का हो गया, यानी कि टोटल 5% का भी मार्केट मंडी के अंदर नहीं बचा। जबकि सरकार बार बार ये कह रही है कि नहीं, मंडी व्यवस्था खत्म नहीं की जा रही है, हम मंडियों को बंद नहीं कर रहे हैं। यहाँ तक कि मध्य प्रदेश शासन ने मंडी परिषद को बोला है कि आपका, मान लीजिए आपको घाटा होता है तो आपकी सैलरी और बाकी व्यवस्थाएं हम करेंगे, सरकार शासन खुद करेगा। लेकिन सबसे मजेदार बात है कि मंडी व्यवस्था खुद प्रॉफिटेबल है, जो वो अपनी प्रॉफिटेबल है, अपनी प्रॉफिट से मंडी परिषद ने मध्य प्रदेश सरकार को 2300 करोड़ रुपए का ऋण दे रखा है, जो कि अभी तक मध्य प्रदेश सरकार ने वापस नहीं किया है। अब ऐसी प्रॉफिटेबल एक, जिसको हम बोलते हैं, एक व्यवस्था है जिसपे किसान का विश्वास है, किसान को उम्मीद है कि हमको उससे फायदा होगा, उससे हटा के हमको ये बोला जा रहा है कि नहीं, व्यापारी आपसे सीधे खरीदेगा तो आपको फायदा होगा। पर ये बात किसान मानने को तैयार नहीं है। किसान जानता है कि जो हाथी के दांत जो दिखाने के लिए दिखाए जा रहे हैं वो कुछ और हैं और खाने के दांत कुछ और हैं। ये कानून किसानों ने साफ डिक्लेयर कर दिया है कि कानून एक काला कानून है, बाजार व्यवस्था खत्म करके किसानों को निराश्रित छोड़ने का कानून है। ये एक बहुत डेंजरस कानून है जो कि एक हमारे कृषि उद्योग को एक गलत डायरेक्शन में ले जा रहा है।
तो मैं आपसे समझना चाहूंगी कि किसान सड़कों पर है, आंदोलन कर रहा है और सरकार को ये साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि किसान इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद सत्ताधारी पार्टियों का ये कहना है कि ये हित में है। लेकिन मैं आपसे समझना चाहूंगी कि सर, ये जो बिल है इसके अंदर ऐसी कौन से मेन पॉइंट्स हैं जिस पर बात होनी चाहिए जो कि बात नहीं हो रही है, और वो कौन सी खामियां हैं जिसको उभार कर दिखाना चाहिए लेकिन उसमें भी कहीं ना कहीं कोई कमी आ रही है। तो सर, कैसे देखते हैं आप इन तमाम चीजों को?
बिल की जो मेन मुख्य मुद्दा बिल का ये है, क्या एपीएमसी संशोधन के बाद क्या मंडी बचेगी या नहीं बचेगी? सरकार का कहना है मंडी बचेगी। जितने भी कृषि क्षेत्र के एक्सपर्ट हैं जो किसानों के हित की बात करते हैं, उनका मानना है मंडी बचेगी ही नहीं, क्योंकि मंडी के बराबर में बाहर, जो मैंने आपको जबलपुर का उदाहरण दिया, व्यापारी मंडी में बैठा है लेकिन व्यापार वो बाहर कर रहा है। वो मंडी के अंदर ट्रक जो सामान आ रहा है, आवक आ रही है, उसको ला ही नहीं रहा, सारा का सारा बाहर से खरीद के बाहर से ही बेच दे रहा है। तो मंडी में तो बिक्री हो नहीं, तो अब ये बोला जाएगा कि बिक्री तो हो रही है, किसान को तो मिल रहा है, लेकिन किसान को क्या दाम मिल रहा है इसका कोई डेटा, कोई जानकारी सरकार के पास नहीं है और ना आएगी आने वाले समय में, क्योंकि कृषि के माल के किस रेट पर बिकता है ये जानकारी मंडियां देती है। हमको ये पता लगा, अगर हमको पता लगता है कि किसान को नुकसान हो रहा है तो मंडी के डेटा में को देख के हमको पता लगता है। जब मंडियां ही नहीं बचेंगी तो डेटा कहाँ से आएगा? फिर रही बात, तो जितने भी कृषि इकोनॉमिस्ट हैं और किसान हैं, वो लीडर हैं, तो वो ये बात बोल रहे हैं कि अच्छा ठीक है, आप बोलना चाहते हैं कि बाहर पे खरीदारी होगी तो ठीक है, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस आप तकरीबन 22-23 क्रॉप का अनाउंस करते हैं, वो आप एश्योरेंस कर दीजिए। आप जो अधिनियम आप लाए हैं उन अधिनियम में एक लाइन ऐड कर दीजिए कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस से नीचे खरीदारी करने पे खरीदार के ऊपर जुर्माना हो सकता है, उसके अगेंस्ट एक्शन लिया जा सकता है। आप ये एश्योर कर दीजिए, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि किसान अच्छी तरह से जानता है कि ये एश्योरेंस सरकार नहीं देगी। सरकार ने यहां तक कि किया है कि किसान को टेम्पररी खुश करने के लिए अचानक से एमएसपी में अप्रोक्सीमेटली 1.3% का बढ़ोतरी करके बोला है कि हमने एमएसपी बढ़ा दिया है और देखो एमएसपी की व्यवस्था चालू है। लेकिन वो ये बात बताना भूल जाते हैं और जानबूझ के बताना भूल जाते हैं कि 23 में से जिनके अनाउंस करते हैं एमएसपी, उनमें से खरीदारी एक्चुअल सिर्फ 2 क्रॉप की होती है, वो है गेहूं और चावल।
इसके अलावा कि धान की, इसके अलावा किसी चीज की खरीदारी की ज्यादातर एमएसपी पे नहीं होती, वो एमएसपी से नीचे ही जाता है, 20 से 30% तकरीबन नीचे जाता है। एमएसपी पे, सिर्फ एमएसपी की ही अगर हम बात करें तो अगर हम ये देखें कि जो सरकार बोल रही है कि हम एमएसपी पे ही खरीदेंगे, उसमें अगर आप देखें तो आप ये पाएंगे कि पिछले कई सालों में, पिछले 10 सालों में ईयर ऑन ईयर, हर साल दर साल 5 से 6% की वृद्धि हुई है एग्री इनपुट कॉस्ट में, जबकि मिनिमम सपोर्ट प्राइस की वृद्धि सिर्फ 1 या 1.1 और 1.7 और 1 या मैक्सिमम 2% तक मिनिमम सपोर्ट प्राइस की वृद्धि हुई है। तो मतलब लागत बढ़ती जा रही है, किसान को जो मिनिमम प्राइस है वो ही कम बढ़ाया जा रहा है सरकार के द्वारा। मैं तो किसी मार्केट की तो बात ही नहीं कर रहा। और ये हम सब जानते हैं कि मार्केट जो एमएसपी है उससे नीचे ही देश के 93% किसानों का माल एमएसपी से नीचे बिकता है। तो अगर मान लीजिए आप संशोधन करना चाहते हैं, आपका इरादा किसी किसान को फायदा पहुंचाने का है, सच्ची में अगर यही बात है तो फिर आप एमएसपी के नीचे की खरीदारी को बैन कर दीजिए, एमएसपी से नीचे खरीदारी अलाउ ना करें तो किसान को फायदा हो जाएगा, किसान व्यापारी के साथ किसान भी खुश हो जाएगा।
लेकिन सर, इसी के साथ लगातार केंद्र सरकार जो विपक्ष के नेता, विपक्ष जो पूरा विपक्ष है, उन पर सिर्फ और सिर्फ एक ही आरोप लगा रहा है कि वो नफरत की राजनीति को बढ़ावा देते हुए किसानों को बहका रहे हैं और किसान भी जानता है कि इस बिल में कितने बेनिफिट्स हैं और तमाम मीडिया चैनल्स की अगर हम 2-4 बाइट्स भी उठा के देखते हैं तो वो किसान उनके हक में ही बात करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो है, इसे आप किस तरह से देख रहे हैं? क्या ये सिर्फ विपक्ष मुद्दा भुनाने के लिए इन चीजों को कर रहा है, जो कि सत्ताधारी पार्टी लगातार आरोप लगाकर किसानों को इसको एक्सेप्ट करके आगे बढ़ने के लिए जो बार बार कह रहे हैं?
देखिए, विपक्ष की भूमिका तो इस आंदोलन में बहुत कम है। विपक्ष को जिस तरीके से सामने आके <clears throat> इसमें बोलना चाहिए था, विपक्ष के किसी भी बड़े लीडर ने नहीं बोला है। आप खुद देख सकते हैं, सड़क पर भी विपक्ष दिखाई नहीं दे रहा है। जो दिखाई दे रहा है वो किसान दिखाई दे रहा है। सारे राज्यों में, यहाँ तक कि बोला जा रहा है पंजाब और हरियाणा जहाँ गेहूं और धान का खरीदारी होती है, वहां की प्रॉब्लम ऐसा नहीं है। आंध्र प्रदेश से लेके कर्नाटक से लेके सारे किसान जहां जहां एपीएमसी मंडी की सुविधा उपलब्ध है वहां के किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सारी जगह के किसान प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये कहना कंप्लीटली ये बिल्कुल गलत है कि ये विपक्ष ने मुद्दा बनाया है। किसान इतना जागरूक है हमारा किसान, जिसको थोड़ी सी बाजार व्यवस्था में बदलाव आता है तो उसको थोड़ी बहुत जल्दी समझ में आ जाता है।
अब आप एक चीज देख लीजिए कि पेट्रोल के दामों, डीजल के दामों में, जिसका उपयोग किसान खेती में पंप के लिए, इरिगेशन के लिए करता है, उसके दामों में 20 से 30% की वृद्धि हुई है पिछले 4 से 5 महीने। इसका डायरेक्ट इंपैक्ट किसान के ऊपर होता है। मैंने रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट और फार्मर का स्वामीनाथन कमेटी जिस रिपोर्ट पे मुताबिक सरकार का कहना है कि हम इस रिपोर्ट के हिसाब से किसान को सपोर्ट प्राइस दे रहे हैं, उस रिपोर्ट में जो नया मिनिमम सपोर्ट प्राइस सरकार ने अनाउंस किया है रबी, अभी खरीफ की फसल और रबी की फसल के लिए, उसमें मैंने आपको कैलकुलेट करके दिखाया है कि पर क्विंटल किसान को MS Swaminathan फॉर्मूले के हिसाब से गेहूं में 225 रुपए 50 पैसे का, ज्वार में 506 रुपए का, दालों में 918 रुपए का नुकसान हो रहा है। फॉर्मूले के हिसाब से भी नुकसान हो रहा है, बढ़ के नहीं मिल रहा है। MSP के फॉर्मूले के हिसाब से जो सरकार ने अपना फॉर्मूला C2 announce किया है, उसके हिसाब से, स्वामीनाथन के हिसाब से नुकसान हो रहा है। तो जी ये बोलना कि किसान को ये बात समझ में नहीं आ रही है, किसान को बहकाया जा रहा है, ये बिल्कुल गलत है। किसान को अच्छी तरह से पता है कि उसको बाजार एक मूल्य निर्धारण करने का मैकेनिज्म है, मंडी एक मूल्य निर्धारण करने का मैकेनिज्म है, वो एक बेस लाइन सेट करता है। तो बेस लाइन जब मार्केट में सेट हो जाती है तो उसके आजू बाजू 5 या 10% इधर उधर मार्केट जाने की संभावना बनती है जब प्रोडक्शन हार्वेस्टिंग होती है। लेकिन अगर जब वो बेसलाइन ही नहीं रहेगी तो ये निश्चित है, जो कि 25 से 30 साल 40 साल पहले होता था और देश के कई राज्यों में अभी भी होता है, जैसे बिहार जहां मंडी नहीं है, अभी भी होता है कि प्राइस एकदम गिर जाता है। तो ये होता है कि फिर बिहार के किसान को पंजाब या हरियाणा जाके अपना माल बेचना पड़ता है, जो कि वो बेचना नहीं चाहता है। उसको इतनी दूर 2000 किलोमीटर 1500 किलोमीटर जाकर माल बेचने का शौक तो नहीं है। वो इसलिए बेचता है कम से कम वो 50 पैसे या 1 रुपए एक्स्ट्रा जो मिल जाए मुझे, जो मुझे बिहार में नहीं मिल रहा, वो मिल सके। इससे नुकसान किसका हो रहा है? बिहार के किसान का नुकसान हो रहा है, उसका और तो किसी राज्य के किसान का नुकसान नहीं हो रहा। तो बाजार व्यवस्था एक बेसलाइन तय करती है और उस बेसलाइन के ऊपर ही मार्केट वर्क करता है। अगर आप वो बेसलाइन खत्म करने की का प्लान बना रहे हैं तो जो कि बिल्कुल तय है, मैंने आपको उदाहरण दिया मंडला, जहां हम लोग काम करते हैं, मंडला की मंडी में तकरीबन 10% के करीब ही इस वक्त 10 से 20% के करीब इस वक्त आवक हो रही है, मतलब माल आ रहा है, बाकी सारा माल बाहर बिक जा रहा है। मंडला के बाजू का एक और मंडी है डिंडोरी, जो एक और जिला है मध्य प्रदेश का, वहां तो पूरा का पूरा मंडी बंद हो चुका है, मंडी में बिल्कुल भी माल आ नहीं रहा है। अब ये सिनेरियो कितने दिन चल सकता है? ये मैक्सिमम ये सिनेरियो चल सकता है एक साल या 2 साल। उसके बाद सरकार इन मंडियों को सिख घोषित कर देगी कि ये बीमार है और बीमार को करके इसको बेच दिया जाएगा। ये सारी प्राइम प्रॉपर्टीज है, सारी मंडी एक मुख्य जगह पर है, बाजार के एक मुख्य एरिया में है, करोड़ों रुपए की जमीनें हैं। इन जमीनों को फिर शॉपिंग मॉल्स और सरकार उनको उन जमीनों को बेच के अपना फायदा देख रही है, किसानों का फायदा नहीं देख रही।
सर, एक आखिरी सवाल मेरा ये है कि संसद में 15 से ज्यादा ऐसे किसान के बिल थे जो कि बिना विपक्ष की मौजूदगी और बिना उनसे बातचीत किए बिना उन्हें पास कर दिया गया, लेकिन क्या आपको लगता है कि ये बिल को कहीं ना कहीं सरकार वापस लेगी या इसको संशोधन करेगी ताकि किसानों के हित में 100% तो नहीं, 30%, 20% उनके हित में आ सके?
सरकार का क्या मंशा है ये तो सरकार हमको देखना चाहिए, क्योंकि जिस मंशा से बिल लाया गया है उससे तो नहीं लगता कि सरकार उस की नीयत इसमें सही दिख रही है। अगर किसानों का आंदोलन जो कि जारी रहेगा, मेरा मानना है किसानों का आंदोलन जारी रहेगा, और जो अगर मान लीजिए किसानों को बड़ा नुकसान सहना पड़ता है आने वाले समय में, जबकि हमारा अंदाज है कि बहुत ज्यादा पैदावार हो रही है खरीफ की और उसमें नुकसान होता है, किसान को बहुत नुकसान उठाना पड़ता है, तो किसान आंदोलन उग्र ही नहीं बहुत ज्यादा उग्र हो जाएगा और सरकार को मजबूर होकर सुनना पड़ेगा। बिल पास करवा लेना किसी भी ट्रिक से, ये सरकार को ट्रिक शायद समझ में आती है, लेकिन इससे ये नहीं हो सकता कि किसान अपनी आवाज बंद करेगा। किसान अपनी आवाज बढ़ाता ही रहेगा इसमें जब तक कि उसको जस्टिस नहीं मिलता। किसान जानता है कि अगर उसने ये नहीं किया तो 30 से 40 साल पुरानी जो साहूकार और सामंत वाली व्यवस्था थी वो व्यवस्था दोबारा आती दिख जाएगी। जब हम बॉलीवुड की फिल्मों में देखते थे कि एक व्यापारी आके किसानों से पौने पौने दामों में उसकी जमीन गिरवी रख के फसलें ले रहा है और किसान अंत में आत्महत्या करने को मजबूर हो रहा है, तो वो स्थिति दोबारा आ सकती है। वो बहुत भयावह स्थिति है। हमने 30-40 सालों में जितना भी गरीबी को हटाने के लिए, कृषि व्यवस्था को ठीक करने के लिए काम किया, वो सारा खत्म हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि सरकार में भी और विपक्ष के जो नेता किसानों की चीजों के लिए सिंसियर हैं, सोचते हैं, तो वो कुछ अपनी तरफ से पहल उठा के ये कुछ कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि ये बिल वापस हो जाए।
सर, बिहार चुनाव जो कि किसान जब सड़कों पर था उसी दिन उसको अनाउंस किया गया, तो आपको लगता है कि इस आंदोलन का फर्क सत्ताधारी पार्टी के ऊपर पड़ेगा या किसानों की ये जो आवाज अब बुलंद होकर उनके खिलाफ उठ रही है वो कहीं ना कहीं उनको इफेक्ट करेगी, या फिर जो विनिंग गेम उनका जारी है वो लगातार चलता रहेगा? कैसे देखते हैं आप बिहार चुनाव को किसान आंदोलन के साथ जोड़कर?
थोड़ा मुश्किल है कह पाना कि किस तरीके से, क्योंकि इलेक्शन आजकल मुद्दों पे कम, जो बेकार के मुद्दे हैं उस पे लड़े जाते हैं। बेरोजगारी भी बहुत बड़ा मुद्दा है, कृषि का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है। इस वक्त बिहार में जबरदस्त डिजास्टर्स आए हुए हैं, बाढ़ आई हुई है, वो एक बहुत बड़ा मुद्दा है। कोरोना का जो मुद्दा चल रहा है वो और बड़ा मुद्दा है। अब इन सारी चीजों पे बात ना हो के ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो बेकार की चीजों पे बात कर रहा है, एक माहौल तैयार करने की कोशिश कर रहा है। अगर वोटिंग परसेंटेज लोगों का बढ़ता नहीं है जो कि वोट करने आते हैं, और वोटिंग परसेंटेज में अगर इम्प्रूवमेंट नहीं होता है तो शायद बिहार की जनता ये चुनाव हार जाए, सरकार चाहे जीत जाए।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।